कुरवाई नगर के एक नीजी मैरेज गारडन में पूर्व मुख्य मंतरी दिग्विजेश सीह ने कॉंग्रेस के पदाधी कारियों और कारीकर्ताओं के बैठक ली जिसमें उन्होंने कुरवाई विधान सभा में कॉंग्रेस की इस्तती के बारे में विस्तरत जानकारी ली गोरतलब है कि आगामी विधान सभा चुनाओं को देखते ही कॉंग्रेस के बड़े नेता शेत्र में सक्री हो गया हैं रागोगर विधायक जर्वर्दन सीह के बाद पुर्व मुख्यमंत्री दिग्विजे सीह ने कुरवाई विधान सभा की और रुक किया है और कारीकर्टाओं के बीच उनकी समस्याओं को गंभिरता से सुना है पुर्व मुख्य मंतरी डिगविजाई स्यह ने संबधित करते वे कहा कि पार्टी जिस प्रतियाशी को टिकट देगी पार्टी के सभी पदादीकारी एवं कारीकरता एक होकर पुरी ताकत से उसे जिताएंगे हर विधान सभा में प्रतियाशी अनेक होते हैं जिस प्रत्याशी को पार्टी टिकट देती है उस प्रत्याशी को संगठीत होकर पूरी ताकत से जितना ही कॉंग्रेस पार्टी के कारिकर्टाओं का करतव्य हैं। कुरवाई से शानुखान की रिपोर्ट। प्रश्टाचार बढ़ता चला गया। आप खुद ही कुरवाई के भाजबा के नेताओं के हाल देख ली जिए। जब सरकार इनके नई थी तो क्या हाल थे और आप क्या है। बड़ी बड़ी बिल्डिंगें मना ली। और आप ज्यादा दूर मत जाएं। प्रश्टाचार में भी माननी मुक्मंत्री जी का जो एक विकास देखना है आप उनके परिवार का यह सब उसका कारण है। कुरवाई की विदानसवा सीट मानी जाती है और यहां पर यह सीट भाजपास से पराज़त हो जाती है कांग्रेश की क्या कारान है। क्या इस्थानी प्रतियाशी में उतारा जाएगा। सारी बाते पार्टी टेक करती हैं। हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चेनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना पुलें।